कोटा में खुलेगा विद्यार्थी थाना बुद्वार को आदे और विवार को पूरे दिन रहेगी छुट्टी राजस्तान के कोटा में पर्तियोगी प्रिक्षियाओं की तैयारी करने वाले छातर छातराओं के आतमात्या करने की लगातार हो रही घटनाओं के बाद अब राज्य सरकार कोचिंग संसालकों के पर्ति सक्त हो गई है दोस्तों सरकार कोचिंग संसानों वे नीजे होस्टल को लेकर नई नीती बनाने की तैयारी कर रही है नीती बनाए जाने और क्रियानिमित होने तक कोचिंग संसानों वे होस्टल मालिकों को सरकार की गाइडलाइन का पालन करने के निर्देश दिये गए हैं गाइड लेन का पालन नहीं करने वाले कोचिंग संस्थान और होस्टल सीज़ कर दिये जाएंगे परसाशन इन पर ताला लगा देगा इसके साथ ही बुदवार को आदे और रविवार को पूरे दिन छुट्टी रखे जाने का निरने लिया गया है विद्यारती थाना कोलने को लेकर प्रस्ताव भीजा गया है कलेक्टर और प्लिस अधिक सक ने मंगलवार को उक्ते सम्मन में कोचिंग संस्थान और होस्टल के संचालकों को सूच ना दी है उन्हें साफ कहा गया कि बड़े पैसे कमाने की होड में अब छात्रों पर पढ़ाई का अधिक बोज नहीं डाला जाएगा परस्तावस ने कहा कि रविवार को कोचिंग संस्थान पूरी तरह से बंद रहेंगे